हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। मैं D.El.Ed 3rd semester की Maths की क्लास लेकर आई हूँ, जिसमें आज जो मैं आपका चैप्टर स्टार्ट करूँगी वो है बीजगणितीय व्यंजकों में एक पदीय तथा द्विपदीय व्यंजकों से भाग, जो मैंने कल आपको बताया था, जिसमें एक पद होता है उसको एक पदीय कहते हैं, जिसमें द्विपद होता है उसको द्विपदीय कहते हैं। तो एक पदीय व्यंजक से हम भाग देंगे, सबसे पहले किसमें, एक पदीय व्यंजक में ही भाग देना सीखेंगे। इसके बाद एक पदीय व्यंजक से हम किसमें सीखेंगे, द्विपदीय व्यंजक में भाग देना, और फिर हम सीखेंगे एक पदीय व्यंजक से बहुपदीय व्यंजक में क्या, किस तरीके से भाग दिया जाता है। और इसके बाद हम किस पर, किस पर आएंगे, द्विपदीय व्यंजक से भाग देने पर। तो पहला क्वेश्चन है आपका, जो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपका six x square y square divided by two x y को हल कीजिए, ठीक है। तो ये टू एक्स वाई भी एक पद है और six x square y square भी एक पद है, दोनों व्यंजक एक पदीय हैं, तो एक पदीय से एक पदीय में ही भाग, भाग देना है। सबसे पहले क्या करो, लिख लो क्या, six x square y square, ठीक है, अपॉन किसका देना है, टू एक्स वाई का देना है। टू एक्स वाई लिख लिया, सिंपल है ना ये डिवाइड, टू थ्री ज़ा सिक्स, एक्स से एक्स स्क्वायर में देंगे तो एक्स बचेगा, वाई से वाई स्क्वायर में देंगे तो वाई बचेगा, कितना आंसर आ जाएगा, थ्री एक्स वाई। पहला तरीका ये हो गया आपका। दूसरा तरीका क्या है इसको सॉल्व करने का, तो क्या करो, सबसे पहले लिख लो six x square y square upon two x y, दो से आपका ये चला जाएगा कितनी बार, तीन बार जाएगा, दो तीन छः। इसके बाद क्या करो, थ्री, और वही घातांक में पढ़ाया था, ये ब-, भाग में है तो भाग में घातें घटती हैं, दो माइनस का एक, वाई पर घात कितनी है, दो है और नीचे एक है, भाग में है, घातें घटेंगी, तो यहाँ पर कितना बनेगा, एक्स की पावर वन, वन पावर लगाते नहीं है, सीधे एक्स लिख दो, वाई पर भी कितनी, वन, वन पावर लगाएंगे नहीं, वाई का सीधे वाई लिख दिया, थ्री एक्स वाई। इस तरीके से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका सेकेंड क्वेश्चन है minus twenty four x square y cube को डिवाइड करना है किससे, फोर एक्स वाई स्क्वायर से, ठीक है। प्लस यहाँ धोखे से लग गया है, डिवाइड करना है सभी में, तो चलो इसको कैसे करोगे, सबसे पहले लिख लो twenty four x square y cube, किससे डिवाइड करना है, फोर एक्स वाई स्क्वायर से करना है, तो फोर एक्स वाई स्क्वायर हमने लिख दिया। डिवाइड करो फटाफट से, फोर से करेंगे तो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, एक्स से एक्स स्क्वायर में किया एक्स बचा, और वाई स्क्वायर से वाई क्यूब में किया तो वाई बचा, तो यहाँ कितना बनेगा, माइनस का सिक्स एक्स वाई, ठीक है, यही आपका क्या है आंसर।
नेक्स्ट आप थर्ड क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, forty nine P cube Q square और भाग करना है आपको सेवन पी स्क्वायर और क्यू स्क्वायर से, ठीक है। तो इसको मैं इस तरीके से लिख देती हूँ, P cube Q square upon seven P square Q की पावर क्यू स्क्वायर, ठीक है। इसको आप सॉल्व करके इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन क्या है, एक पदीय व्यंजकों के द्वारा द्विपदीय व्यंजकों में भाग देना, ठीक है। एक पदीय व्यंजक से किसमें देना है, दो पद वाली व्यंजक में। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पहला क्वेश्चन आपके सामने क्या है, sixteen x square plus twelve x cube में डिवाइड करना है किसको, फोर एक्स का डिवाइड करना है। तो सबसे आसान तरीका पहला तो ये है कि इसको इस तरीके से लिखो, सोलह एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स क्यूब डिवाइड करना है किसका, फोर एक्स का। तो कुछ ना कुछ हमें ऊपर कॉमन मिल रहा है और हमें कॉमन वही ले लेना है जो नीचे हमारे पास बचा हुआ है। नीचे क्या है, फोर एक्स का डिवाइड करना है, ऊपर क्या फोर एक्स कॉमन मिल रहा है, तो मिल रहा है, सीधी सी बात है। कितना ऊपर हमने फोर एक्स और ऊपर चाहे तो फोर एक्स स्क्वायर भी कॉमन मिल रहा है हमें, लेकिन हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, नीचे कोई घाट काटने के लिए कुछ है नहीं, तो फोर एक्स को ही कॉमन ले लेते हैं, सिर्फ फोर एक्स कॉमन आ गया, अंदर कितना बचेगा, फोर से सिक्सटीन में डिवाइड करेंगे तो फोर बचेगा, एक्स स्क्वायर से सॉरी एक्स से एक्स स्क्वायर में डिवाइड करेंगे तो अंदर कितना बचेगा, एक्स प्लस का ट्वेल्व एक्स क्यूब में डिवाइड करिए तो अंदर कितना बचेगा, चार तिया बारह, एक्स क्यूब में करेंगे तो x square upon four x, ठीक है। बस अब क्या है, डिवाइड कर दो, फोर एक्स से फोर एक्स आपका चला जाएगा और आंसर कितना आएगा आपका, इधर मैं आंसर लिख देती हूँ, आपका आंसर कितना आने वाला है, four x plus three x square, ठीक है। नीचे लिख देते नहीं तो four x plus three x square, यही आपका भागफल निकल करके आएगा। अब दूसरा तरीका क्या है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ। फोर एक्स यहाँ पर लिखा, जो बचपन में हम लोग इस्तेमाल करते थे ना, वही तरीका है यहाँ पर। फोर एक्स यहाँ पर लिखा हमने, ब्रैकेट स्टार्ट किया, जो भाग वाला होता है वो सिक्सटीन एक्स स्क्वायर प्लस का ट्वेल्व एक्स क्यूब, ठीक है। अब हमें करना क्या, हमारे पास एक पद है ना, तो हम एक ही एक पद में करके भाग देंगे। सबसे पहले हम देंगे सिक्सटीन एक्स स्क्वायर में, तो क्या करें, फोर एक्स में कुछ ऐसी संख्या का गुणा करें कि हमें सिक्सटीन एक्स स्क्वायर प्राप्त हो जाए। तो एक्स में हम कितने का कर सकते हैं कि हमें एक्स स्क्वायर मिले, तो एक्स का कर सकते हैं। और चार में कितने का गुणा करें कि बारह मिल जाए, चार तिया बारह, किसका करना पड़ा हमें, थ्री एक्स का, थ्री एक्स हो गया। तो चार सॉरी सॉरी सोलह प्राप्त करना था, बारह नहीं करना था, सोलह, तो चार चौके सोलह, तो चार एक्स का ही किया जाएगा। बस करते क्या है, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके ही तो लिखना पड़ता है। यहाँ पर मल्टीप्लाई करो, फोर एक्स का फोर एक्स में कितना बनेगा, चार चौके सोलह, एक्स का एक्स में किया एक्स स्क्वायर, इतना काम कर लिया। इसके बाद घटाना पड़ता है ना, तो बस नीचे क्या लगाओगे, किसका साइन लगाओगे, माइनस का या प्लस का, नीचे लग जाएगा आपका माइनस का साइन। अब ऊपर वाला सिक्स एक्स स्क्वायर है प्लस का और नीचे वाला चिन्ह बदल गया, यानी कि नीचे वाला सिक्सटीन, सॉरी सिक्स बोल देती हूँ मैं, ऊपर वाला सिक्सटीन एक्स स्क्वायर है आपका प्लस का और नीचे वाला सिक्सटीन एक्स स्क्वायर हो गया माइनस का, तो ये दोनों क्या हो जाएँगे, घट जाएँगे और आएगा आपका ज़ीरो। ज़ीरो ना भी लिखो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद जो ऊपर संख्या बची हुई है वो चिन्ह के साथ हम नीचे उतार लेते हैं। ऊपर क्या बचा है हमारे पास, ट्वेल्व एक्स क्यूब, तो ट्वेल्व एक्स क्यूब ले लिया चिन्ह के साथ, प्लस का है तो प्लस का, माइनस का है, अगर प्लस का है और प्लस आप ना लगाएँ तो कोई इतनी दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन अगर माइनस का है, माइनस नहीं लगाया तो बड़ी परेशानी आने वाली है, इसलिए चिन्ह के साथ ही उतारा लो आप। अब क्या करना है हमें, फोर एक्स से डिवाइड करना है ट्वेल्व एक्स क्यूब में, तो हम क्या करें, फोर एक्स में कुछ ऐसी संख्या का गुणा करें कि क्या हो हमारा ट्वेल्व एक्स क्यूब बन जाए, ठीक है, और सेम ट्वेल्व एक्स क्यूब बना के लाना है प्लस का, तो यहाँ पर क्या लगेगा, सबसे पहले प्लस लग गया, ठीक है। एक्स में कितने का करें कि एक्स क्यूब बन जाए, तो किसका करना पड़ेगा, एक्स स्क्वायर का, ठीक है। इसके बाद चार में कितने का करें कि बारह बने, तो चार तिया बारह। अब क्या करना पड़ता है हमें, इसके बाद थ्री एक्स का इसमें मल्टीप्लाई करते हुए लिखो, सेम वही संख्या बन जाएगी, तो क्या बनेगा, प्लस का तीन चौके बारह एक्स क्यूब। हमें घटाना पड़ता है, इसलिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले चिन्ह को बदलेंगे, यहाँ माइनस लगाया, अब ऊपर वाला बारह एक्स क्यूब हो गया प्लस का, नीचे वाला बारह एक्स क्यूब हो गया माइनस का, दोनों घट जाएँगे और क्या आएगा आपका ज़ीरो। और जो यहाँ पर आपका लिखा हुआ दिख रहा है यही क्या है आपका भागफल है और यही आंसर है। अगर शेषफल की बात करें तो शेषफल आपको यहाँ मिला ज़ीरो। ऐसा भी हो सकता है कि आपको शेषफल मिल भी सकता है। क्वेश्चन आपसे ऐसे भी पूछ सकते हैं कि भागफल भी निकालिए और शेषफल भी निकालिए, ठीक है। तो मैं आपको इसी मेथड से और क्वेश्चंस कराऊंगी, क्योंकि बहुपद में जब भाग देते हैं हम तो वहाँ पर हमें यही यूज़ करना पड़ता है, बाई चांस शेषफल निकल के आ जाए। अगला आपका फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, nine x cube plus fifteen x divided by three x. चलो डिवाइड करो इसको फटाफट से, nine x cube plus fifteen x upon का थ्री एक्स। कॉमन क्या मिल रहा है, थ्री एक्स कॉमन मिल रहा है ना ऊपर, थ्री एक्स हमने कॉमन ले लिया, थ्री एक्स, ठीक है। अंदर क्या बचेगा, तीन तिरका नौ एक्स स्क्वायर प्लस का तीन पंजे पंद्रह, अपॉन में क्या है आपका थ्री एक्स। डिवाइड दिया थ्री एक्स से थ्री एक्स आपका चला जाएगा, क्या बचेगा बाहर, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव। ये हो गया आपका आंसर। ये है आपका पहला तरीका, फर्स्ट मेथड आप इसको बोल सकते हैं। दूसरी विधि क्या है, दूसरी विधि भी मैं आपको समझाऊंगी क्योंकि उसको समझना भी बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले हमने क्या लिखा, थ्री एक्स, किस में डिवाइड देना है हमें, nine x cube plus fifteen x में।
ठीक है, चलो करते हैं इसको। तो थ्री एक्स से सबसे पहले हम किसमें देंगे? नाइन एक्स क्यूब में देंगे, क्योंकि एक ही पद है तो एक में ही जाएगा। अब थ्री एक्स में कुछ ऐसी संख्या का गुणा करो कि नाइन एक्स क्यूब मिल जाए, चिन्ह के साथ प्लस का नाइन एक्स क्यूब है तो प्लस का ही नाइन एक्स क्यूब चाहिए होगा हमें। कितने का करें? तीन का तीन में करेंगे तो हमें नौ मिल जाएगा और एक्स में एक्स स्क्वायर का करें तो हमें एक्स क्यूब मिल जाएगा। मल्टीप्लाई करते हैं और यहाँ पर लिख देते तो तीन तिर का नौ, एक्स स्क्वायर और एक्स एक्स क्यूब, वो भी प्लस का है। अब हम क्या करेंगे, इसको घटाएँगे तो नीचे लगाएँगे माइनस, ऊपर वाला नाइन क्यूब है प्लस का और नीचे वाला नाइन एक्स क्यूब है आपका माइनस का। नाइन एक्स क्यूब से नाइन एक्स क्यूब आपका घट जाएगा, आएगा ज़ीरो। उतारा लेंगे किसका, चिन्ह के साथ में आपका ये आने वाला है क्या, प्लस का पंद्रह एक्स। अब हमें कुछ ऐसी संख्या का गुणा करना है थ्री एक्स में कि हमें किसका मिले, पंद्रह एक्स मिले प्लस का। बाई चांस अगर यहाँ माइनस का पंद्रह एक्स होता तो हम कहाँ से स्टार्ट करते, माइनस के चिन्ह से, लेकिन प्लस का है हमारे पास तो हम करेंगे प्लस से शुरू। तो यहाँ लगाया प्लस। अब तीन में कितने का गुणा करें कि पंद्रह हो जाए, तो पाँच का करना पड़ेगा, तीन पंचे पंद्रह। और एक्स में तो कुछ करना ही नहीं है, एक्स ऑलरेडी है यहाँ पर, तो बस सिर्फ और सिर्फ पाँच का मल्टीप्लाई करने से काम बन जाएगा। तो क्या होगा, पाँच तीन पंद्रह, एक्स है ही साथ में, एक्स आ जाएगा, किसका वो भी प्लस का आएगा तो प्लस लगा दिया। अब हमें घटाना है तो हम क्या करेंगे, माइनस लगाएँगे यहाँ पर, और माइनस लगाते ही ऊपर का पंद्रह एक्स हो जाएगा प्लस का, नीचे का पंद्रह एक्स हो जाएगा माइनस का, दोनों घट जाएँगे, आंसर क्या आएगा, ज़ीरो। यानी कि शेषफल तो आपका ज़ीरो बचा है। और बात करते हैं आपके भागफल की, तो भागफल आपका क्या बनेगा, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव, और यही अभी आपका निकल करके आया भी था। ठीक है, उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आया होगा। चलो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका करते हैं। ट्वेल्व एक्स क्यूब ब्रैकेट में sorry twelve x cube y square plus का eighteen x square y square से डिवाइड करना है आपका फोर एक्स स्क्वायर वाई, ठीक है, इसका डिवाइड करना है आपको। चलो तो यहाँ पर आपने देख पा रहे हैं कि इन दोनों संख्याओं में नीचे वाला जो पूरा पद है आपका फोर एक्स स्क्वायर वाई, ये कॉमन तो नहीं मिल रहा। इसका मतलब क्या है, पूरा पूरा भाग तो जा ही नहीं रहा है, कुछ ना कुछ बटे में आपको नीचे प्राप्त होगा, यानी कि शेषफल इसमें मिलने वाला है। तो हम क्या करें, इसमें वही जो अभी आपको डिवाइड मैंने सिखाया था उसी डिवाइड का प्रयोग करते हुए इसका शेषफल भी हम निकालते हैं। चलो करो इसको, किसका देना है, फोर एक्स स्क्वायर वाई का डिवाइड देना है, किसमें देना है, twelve x cube y square plus का एटीन एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर। ठीक है, चलो करते हैं इसमें। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, एक पद ही व्यंजक है ना हमारा बाहर की तरफ, तो हम क्या करें, एक पद से केवल एक ही पद में डिवाइड जाएगा ना, तो पहले वाले पद में देते हैं, यानी कि twelve x cube y square में देंगे, तो हम फोर एक्स स्क्वायर वाई में किसी ऐसी संख्या का गुणा करें कि हमें सेम टू सेम ये प्राप्त हो जाए। तो ये प्लस की है तो प्लस का तो आप चिन्ह चाहो तो लगा सकते हो, प्लस का लगा दो। अब चार में कितने का गुणा करें कि बारह मिलेगा, तो तीन का करना पड़ेगा, चार तीन बारह। इसके बाद एक्स स्क्वायर में कितने का करें कि एक्स मिल एक्स क्यूब मिले, तो एक्स स्क्वायर में एक्स का ही करना है, एक्स लिख दो। वाई में कितने का करें कि वाई स्क्वायर मिले, तो वाई का करना पड़ेगा, तो यहाँ पर लिख दिया वाई। तो यहाँ कितना बन जाएगा आपका, तीन चौके बारह एक्स क्यूब और यहाँ पर वाई स्क्वायर, ठीक है। घटाते हैं तो माइनस लगाया यहाँ पर हमने, और ये क्या हो जाएँगे, माइनस इसलिए लगाते ना कि घटा रहे हैं। तो ऊपर का बारह x cube y square plus का था, नीचे का बारह एक्स क्यूब वाई स्क्वायर आपका माइनस का था, घट जाएँगे, क्या आएगा आपका ज़ीरो। अब हम किसका उतारा लेंगे, जो हमारे पास ये संख्या थी, चिन्ह के साथ ले लो इस संख्या को, तो क्या बनेगी आपकी eighteen x square y square. अब आप लोग क्या करेंगे, इस eighteen x square y square में डिवाइड देना है किससे, इससे। तो अब फोर एक्स स्क्वायर वाई का मल्टीप्लाई करिएगा। अब एटीन तो बनने वाला है नहीं यहाँ पर, तो जितने का जा सकता है जितनी बार, चार का अठारह में अगर हम देंगे तो कितने टाइम हम दे सकते हैं, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, सिर्फ तीन बार ही जा सकता है, और चार चौके सोलह, सॉरी चार बार जाएगा, इससे ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, सिर्फ चार बार ही डिवाइड देंगे। एक्स स्क्वायर ऑलरेडी है, वाई का कर सकते हैं गुणा, तो क्या करें हम, वाई का कर दें, वाई का करेंगे तो वाई स्क्वायर बन जाएगा। चलो करो, चार चौके सोलह, एक्स था ही तो एक्स स्क्वायर और वाई का वाई में तो वाई स्क्वायर। जैसे इसको घटाएंगे तो कितना बचेगा, अठारह में से आपके सोलह जाएंगे, आठ में से छः जाएंगे तो आपके दो एक्स स्क्वायर और यहाँ पर कितना बचेगा वाई स्क्वायर, यानी कि कितना आएगा आपका शेषफल two x square y square. और आपका जो क्वोशिएंट आना है वो कितना हो जाएगा, प्लस माइनस का, सॉरी प्लस का थ्री एक्स वाई प्लस का फोर वाई, ठीक है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आया होगा। जो ऊपर आपको दिख रहा है मैं किसी और कलर से मार्क कर देती हूँ, ये जो आपको दिख रहा है ये है आपका भागफल, और नीचे जो आपको two x square y square दिख रहा है ये रहा आपका शेषफल, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, एक पदीय व्यंजकों के द्वारा बहुपदीय व्यंजकों में भाग देना। तो पहला आपका व्यंजक क्या है, twenty four x cube plus का एटीन एक्स स्क्वायर प्लस का ट्वेल्व एक्स में डिवाइड करना है थ्री एक्स से। तो अब आप पहचानोगे कैसे कि हम कौन सा वाला मेथड लगाएं तो हमारा ज़्यादा आसान पड़ेगा और जल्दी हो जाएगा। तो आप कोशिश करो कि ये जो व्यंजक दिख रहा है इसमें से ऐसी संख्या कॉमन लो जो आपको नीचे मिल रही हो। पूरा का पूरा अगर थ्री एक्स आपको ऊपर कॉमन मिल रहा है तो आप वही वाला मेथड लगाओ कॉमन करने वाला।
और अगर नहीं मिल रहा है तो आप क्या करो, वहाँ पर पक्का शेषफल मिलने वाला है तो आपको वो ये वाला डिवीज़न मेथड लगाना पड़ेगा, ठीक है। चलो करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। तो क्या देखेंगे हम, यहाँ भी थ्री एक्स मिल रहा है, यहाँ भी थ्री एक्स मिल रहा है, यहाँ भी थ्री एक्स मिल रहा है, तो हमारा काम हो जाएगा उसी मेथड से। तो हम वही मेथड लगा दें, बहुत इजी पड़ता है ना ये वाला, इतने टाइम से लगाते हुए आ रहे हैं। वो वाला बहुत पहले किसी ने टेंथ या ट्वेल्थ में ये वाला सीखा होगा। आ, तो यहाँ पर लिख दो twelve eighteen x square plus का ट्वेल्व एक्स डिवाइडेड बाई क्या, थ्री एक्स। कॉमन क्या लेना है हमें, थ्री एक्स कॉमन लेना है, थ्री एक्स कॉमन ले लो, अंदर क्या बचेगा आपका, आठ तीन चौबीस, तो आठ एक्स स्क्वायर प्लस का तीन छः अठारह छः एक्स प्लस का आपका बारह एक्स बचा हुआ है यहाँ पर, तो बारह कॉमन, बारह एक्स में से थ्री एक्स कॉमन ले रहे हैं हम, तो क्या बचेगा फोर, ठीक है, तीन चौके बारह एक्स का तो एक्स बाहर निकल आया, अपॉन थ्री एक्स। डिवाइड करेंगे जैसे ही थ्री एक्स से थ्री एक्स जाएगा, क्या बचेगा आपका एट एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स और प्लस का फोर, ठीक है, यहाँ लिख देती हूँ मैं एट एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स और प्लस का फोर, यही क्या हो गया आपका भागफल हो गया, ठीक है। तो अगर आपसे क्वेश्चन बोलता है कि आपको शेषफल भी ज्ञात करना है तो आप उस विधि का प्रयोग करिएगा, वरना जो आपकी ये विधि है इससे आप कर ही सकते हैं, ठीक है। उसको आप बोल सकते हैं साधारण भाग विधि है आपकी वो, ठीक है, साधारण भाग विधि। चलो नेक्स्ट आपका एट्थ क्वेश्चन क्या है, thirty six x cube plus का ट्वेल्व एक्स स्क्वायर प्लस का ट्वेंटी वन एक्स में डिवाइड कर है किसका, फोर एक्स का। तो यहाँ पर आपको फोर एक्स पूरे में कॉमन मिलने वाला नहीं है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर ट्वेंटी वन दिया है, ट्वेंटी वन में से तो फोर कॉमन नहीं आएगा। चलो फिर हमें कौन सा मेथड लगाना होगा, सेम वही वाला मेथड लगाना होगा। चलो लगाते हैं वही वाला मेथड। किससे डिवाइड करना है हमें, फोर एक्स से करना है, तो हम यहाँ पर फोर एक्स लिख लेते हैं। किसमें डिवाइड करना है, तो thirty six x cube plus का ट्वेल्व एक्स स्क्वायर और प्लस का ट्वेंटी वन एक्स में हमें करना है डिवाइड, ठीक है। चलो करते हैं इसको सॉल्व। सबसे पहले हम फोर एक्स से डिवाइड करेंगे, किसमें, थर्टी सिक्स एक्स क्यूब में डिवाइड करेंगे ना। कितने टाइम दे सकते हैं डिवाइड, जैसा कि मैंने अभी आपको सिखाया है सेम वैसे ही दो। तो चार को हम मतलब छत्तीस तक पहुंचाएंगे, कितने का गुणा करना पड़ेगा, चार निम छत्तीस यानी कि नौ, ठीक है। एक्स को हमें एक्स क्यूब तक लेके जाना है, तो एक्स में कितने का मल्टीप्लाई करें, एक्स स्क्वायर का, एक्स स्क्वायर कर दिया, ठीक है। चलो बस अब इनका गुणा करके हमें नीचे लिख देना होता है। तो हम पहले से ही चेक कर रहे हैं, सेम वही संख्या आने ही वाली है। तो यहाँ पर थर्टी सिक्स एक्स क्यूब बन गया।
हमें पता है घटाना होता है, इसके नीचे माइनस लगाया, ऊपर वाला thirty six x cube plus का, नीचे वाला माइनस का, घट जाएँगे, क्या बचेगा? ज़ीरो। इसके बाद अगला पद हमको नीचे लेना पड़ेगा, अगला पद हमारे पास है क्या? ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, तो हमने ले लिया ट्वेल्व एक्स स्क्वायर प्लस का है तो प्लस का ही हमें उसी तरीके से आगे बढ़ना है। क्या फोर एक्स में हम कितने का गुणा करें कि हमें प्लस का बारह एक्स स्क्वायर मिले? कितने का? प्लस का बारह एक्स स्क्वायर, तो हम क्या लगाएँगे यहाँ पर? प्लस लगाएँगे। चार का तीन तो चार तीन बारह, और एक्स का कितने में? एक्स स्क्वायर में करेंगे तो मतलब एक्स स्क्वायर पाने के लिए एक्स में कितने का गुणा करेंगे? एक्स का, तो थ्री एक्स, ठीक है। तो चार तिया बारह और एक्स का एक्स में तो एक्स स्क्वायर घटा देना है, घटेंगे कितना आएगा? ज़ीरो। बाकी का कितना बचा है? Twenty one x, twenty one x हमने यहाँ लिख लिया, इसको मैं इधर सॉल्व कर देती हूँ, ठीक है। जगह यहाँ बची नहीं है इतनी ज़्यादा तो मैं इसको यहाँ साइड में सॉल्व कर देती हूँ। चलो कितना बचा है हमारे पास? ट्वेंटी वन एक्स बचा है। तो अब हम क्या करें, कितने टाइम डिवाइड दें? प्लस का है ना, तो प्लस का बनाने के लिए प्लस की ही यहाँ पर हमें लेनी पड़ेगी संख्या, ठीक है। तो प्लस हमने लगा दिया। चार का कितने बार पढ़ सकते हैं पहाड़ा? पाँच बार, चार पंजे बीस, इससे ज़्यादा पढ़ेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो पाँच बार जाएगा, यानी कि हमने यहाँ पाँच लिखा, और एक्स का तो एक्स ऑलरेडी है ही, तो हमें एक्स में किसी का मल्टीप्लाई करना ही नहीं पड़ेगा, वन का करेंगे बस। तो सीधे सीधे पाँच का कर दो, पाँच चौके बीस, और यहाँ पर रहेगा आपका एक्स। माइनस किया कितना बचेगा? इक्कीस एक्स में से बीस एक्स माइनस हो गए, कितने बचेंगे आपके? एक्स बच के आएगा ना। तो बस यहीं पर आपका जो ये ऊपर निकल के आया है नाइन एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स प्लस का फाइव, ये आपका क्या हो गया है? भागफल हो गया। और जो नीचे आपको एक्स दिख रहा है ये एक्स आपका क्या है? शेषफल प्राप्त हुआ है। उम्मीद कर रही हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो आज बस मैं इतने ही रखती हूँ आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका है, हाँ है, ठीक है। चलो नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है ट्वेल्व वाई स्क्वायर प्लस का ट्वेंटी वाई क्यूब प्लस का सिक्सटीन वाई में आपको फोर वाई से डिवाइड करना है, तो बहुत ही ईजी है। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा। दो क्वेश्चन आज मैंने आपको दिए हैं, एक इस क्वेश्चन का और एक पहले वाले क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे बताएंगे, ठीक है। और तो कोई क्वेश्चन आपका था नहीं। चलो आज इतना ही रखते हैं, मिलेंगे कल की क्लास में। तब तक अपना जो भी Maths का हो गया है रिवीजन करते हुए चलिए। जैसे ही आपका सिलेबस ख़त्म होता है वैसे ही मैं आपकी रिवीजन शुरू कर दूंगी Maths का, तो वहाँ पर टेस्ट भी लिए जाएंगे आपके, तो इसीलिए अपना रिवीजन करते हुए चलो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye, take care.